हेलो गाइज it is good to be back to the old studio setup तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे यह मेरा old studio setup है मेरा head थोड़ा कट रहा है तो इसको थोड़ा सा मैं ट्राइपड को उच्छा करना पड़ेगा थोड़ा सा अभी अच्छा है और इस साइट से एक light नहीं लगाया अभी तक तो यहां पर आप जैसे कि आप देख सकते हैं कर रिंग लाइट है और इसको में ज्यादा कम कर सकता हूं थोड़ा सा warm कर लेते हैं वार्म करने से अच्छा दिख रहा है थेस भी थोड़ा सा रेडिस टैप का मतलब नेचुरल लूक आ रहा है और बेगराउंड भी सही लगाया नहीं है दो चार एकसल का डबा और कासे लेंप का डबा एकपर िख सर्षी मैं आपको बता दूँ कि यह मेरा old setup है जो मैंने setup पुराने घर में किया हुआ था आपको पता ही होगा कि मैंने नया घर ले लिया है मैं शिफ्ट हो गया हूँ नया घर में अभी तक मैंने वैसे setup कुछ किया नहीं है तो पता नहीं देखते हैं कुछ setup करते हैं फिर आपको यह बेग्राउंड जो है चेंज होता रहेगा आप मुझे बताइए कि बेग्राउंड में क्या लगाऊं जो बहुत ब्यूटिफुल दिखे अमजन से कुछ लिंग अगर है तो आप नीचे डेस्क्रिप्शन में डाल दीजे ताकि मुझे जादा ढूनने का जुरत नहीं पड़े इतना चल जाएगा ठीक है इसका नीचे में ट्राइपड लगाने के लिए भी है ऐसे मैंने इसका रिभी किया हुआ है आप अगर देखना चाहिए तो नीचे कमेंट किजिए मैं आपको लिंक दे दूंगा पिछले वाला यूटिव स्टूडियो बनाया था उसका टोटल प बताइए कैसा लगा और क्या टाइप का आपको वीडियो चाहिए मुझे बताइए मैं कि पर वाचिंग एंड विल सी यू इन नेक्स्ट वीडियो ओके सो एड़ दा एंड यह मेरे पास है के पेक्सल का 60x जूम लेंस है जिसको मैं गीवावे देना चाहता हूं लेकिन यह इसे क्या हिए इसका फॉड़ाश जो हैं फ्रंट में थोड़ा सा फंगुस लग गया है तो मुझे कमेंट करके बताएए क्या और में एप अष्य को यह गीवावे मтов चाहिए अगर तो में इसको गेवावे दे शकता हूं यह से कुछ बात नहीं लेकां आप इसको यूज कर पाएंगे कि नहीं उसका गारेंटी में नहीं दे सकता, 50 कमेंट्स भी मिल जाए, तो में इस्टागराम पर अपना चालू कर दूँगा इसका गेवावे करना, ठीके, तो मैं वेट करूँगा, 50 कमेंट्स मिलेगा, तब जाके मैं ये गेवावे करूँगा, eller लास्ट में अगर योज नहीं कर पाते हैं तो जो करना आप करिए अगर आपको चाहिए तो नीचे कमेंट कर दिजे मैं डाल दूंगा ठीक है तो चेलिए